शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। दक्षिण nagpur के अंतर्गत आने वाले इमामवाड़ा परिसर स्थित कर्बला धोबी घाट के एक कमरे की खिड़की से किसी अज्ञात व्यक्ति ने अंगार लगा दी, जिससे हजारों रुपयों का रखा कपड़ों का माल जलकर राख हो गया। सुबह जब धोबी घाट के कर्मचारी काम पर आए तो ये मामला देखकर दंग रह गए। उन्होंने तत्काल इस घटना की सूचना कंट्रोल रूम को दी, जिसके बाद बर्डी पुलिस घटनास्थल पर पहुंची। आगे की जांच चल रही है।
दक्षिण nagpur के अंतर्गत आने वाले इमामवाड़ा परिसर स्थित कर्बला धोबी घाट है, जहां पर प्रतिदिन अस्पताल, घरेलू बिछायत केंद्र, होटल्स, रेस्टोरेंट के कपड़े धुलवाने के लिए आते हैं। इस धोबी घाट के कर्मचारी कपड़े धुलवाकर, सुखाकर, प्रेस करके तैयार रखते हैं। इसी प्रकार हजारों रुपए के कीमत के कपड़ों को इसी रूम में रखा गया था। रात में ताला लगाकर सभी कर्मचारी अपने-अपने घर गए, लेकिन जब सुबह वो काम पर आए तो उन्होंने देखा कि कपड़ों से भरा हुआ कमरा जलकर खाक हो चुका था। सुबह में कर्मचारियों ने इसकी जानकारी कंट्रोल रूम को दी, जिसके बाद बर्डी थाने की पुलिस घटनास्थल पर पहुंची। आग किसी शॉर्ट सर्किट से नहीं लगी थी, बल्कि कुछ शरारती और असामाजिक तत्वों द्वारा यह आग जानबूझकर लगाई गई थी, जिससे लाखों का नुकसान हुआ है। एक ओर corona महामारी से त्रस्त धोबी कर्मचारी आग से हुए नुकसान को लेकर गहरे सदमे में है। अज्ञात आरोपी फरार है। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
ग्रेट नाग रोड के करबला इस धोबी घाट पर अक्सर हजारों की तादाद में कपड़े आते हैं, कपड़े की धुलाई होती है, लेकिन आज अचानक यहाँ पे आग लग चुकी, जिसके चलते लाखों रुपए का कपड़ा जलकर खाक हो गया। आखिरकार ये आग कैसी लगी, आइए जानते हैं। क्या है सर, बताइए किस तरह से ये आग लगी, क्यों लगी और किसने लगाया?
सर, ये जो आग लगी है हमको भी नहीं पता इसके बारे में। हम अपना तीन बजे काम करके चले गए थे यहाँ से, दरवाजे में लॉक करके। जब हम सुबेरे हमको फ़ोन आया कि यहाँ पे ऐसा ऐसा हुआ, यहाँ जो काम करने वाले हमारे बाहर ब-, बंधु लोग हैं, भाई बंधु लोग, उन्होंने फ़ोन करके बताया कि तुम्हारे रूम में आग लगी है। तो हम तुरंत यहाँ भाग के आए और देखे तो पूरा हमारा कपड़ा जल चुका था। और ये जो खिड़की है जो हमारी बाजू की, वहाँ से आग लगाई गई है किसी के थ्रू।
कैसा रहता है यहाँ पे? कुछ शरारती तत्व रहते क्या जमा हुआ रहता है?
हैं, शारीरिक तत्व रहते हैं यहाँ पे, गांजा फूकने वाले आते हैं, कई लोग यहाँ पे बैठे रहते हैं, दस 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 के ग्रुप बैठे रहते हैं। हमने कई बार गणेशपेठ पुलिस स्टेशन में इसके लिए रिपोर्ट कर चुके हैं, लेकिन वो उनके किसी के हाथ आते नहीं है। और आज सुबह फिर पुलिस, मैंने सुबह सौ नंबर पे कॉल करा था तो पुलिस वाले आए थे, उन्होंने पूरा यहाँ का देख दाख के गए और फिर हमको रिपोर्ट, अ, ले, लेने के लिए बुलाए थे। फिर मैं वहाँ पे गया था, वहाँ पूरी रिपोर्ट वगैरह लिखवा के फिर मेरे को यहाँ पे एक ये दिए गई एक कॉपी पूरी।
मैं गणेशपेठ पुलिस चौकी गया था और मैडम वहाँ पे मिले थे हमको।
तो यहाँ पे एक एनसीआर को इनको कॉपी दी गई है नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस के नाम से। और देखना ये हुआ कि अब तक जिसने आग लगाई वो जो आरोपी है, अज्ञात आरोपी फरार बताया जा रहा है। अब गणेशपेठ पुलिस कितने समय में उसको धर दबोचती ये देखना होगा। मगर जिस तरह से ये जो आग लगाई गई, कई ग्राहक लोगों के कपड़े जलकर धुंध करके खाक हो गए और जिसका खामियाजा अब इन लोगों को भुगतना पड़ रहा है। ये जो भारी नुकसान जो हुआ है, यानी पहली corona महामारी के चलते वैसे भी धोबी समाज के लोग परेशान हैं और जिस प्रकार से ये काम हुआ है तो और भी परेशान हो चुके हैं। इस और पुलिस प्रशासन ध्यान दे। और इन लोगों से जब हमने बात की तो इन लोगों का ये कहना था कि इस परिसर के अगल-बगल वाले जो शरारती तत्व है रात में बड़ी संख्या में यहाँ पर आते हैं, गांजा चरस का स्मोक भी करते हैं और कुछ शरारती तत्वों द्वारा ये घटना को अंजाम दिया गया है। अब देखना ये होगा कि गणेशपेठ पुलिस कब इन लोगों को अरेस्ट करती है, गिरफ्तार करती है और उनको सलाखे के पीछे में धकेल देती है। करबला ग्रेट नाक रोड से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN news, nagpur.